हाई, वेलकर दो मैंचेनल, इस पीडिमें एक सॉल्ट करिंग क्वेशन वार फॉर, कंस्ट्रक्ट आ पार्लेलो ग्राम पीक्यू और इसमें सब कुछ मेजरमेंट दिया हुआ है, चली पहले रॉफ डिग्रामिक प्रा करते हैं, तो हमने एक रॉफ डिग्राम यहां ड्रा कर लिया है, यहां पर आपको बस मिला है पीक्यू, वन साइड, और दो डिग्राम आपको पता है, पी आर आपके वैलू दिया है 6.8 cm, और क्यू वैलू है वो है आपका 8.2 cm, यहां पर जो मेन कांसेप्ट आपको जानना है, वो यह ह है, हम जानते हैं कि पैरिलेलोग्राम के जो डागनल्स होते हैं, वो एक दूसरे को बैसेक्ट करते हैं, यहां पर इस पॉइंट पर, ठीक है, बैसेक्ट करने का मतलब यह होता है, कि जो भी पी-ार मनन्थ होगा, उसका यह पॉइंट जो है आधे पर होगा, मतलब कि 6.8 यह the PR है तो यह जो यह जो point है इसको let us suppose हम माल लेते हैं O फिलहाल में ओके तो यह जो PO होगा PO उसका length होगा 6.8 का आधा ठीक है 6.8 का half होगा 6.8 का इदी half यह लेते हैं आपको मिलेगा 3.4 3.4 centimeter कहां से कहां तक यहां से यहां तक ठीक है और SQ का half करेंगे तो 8.2 पूरा complete है तो इसका half होगा 4.1 centimeter तो यह यहां से हो जाएगा 4.1 centimeter कहां से कहां तक यहां से यहां तक ठीक है तो हमने यह देख लिया कि यह आपका मिल गया है 3.4 और यह 4.1 तो यहां पर जो construct करने का तरीका यह है कि सबसे पहले आप PQ ड्रा करेंगे ठीक है सबसे पहले PQ ड्रा करेंगे उसके बाद यह O point find करेंगे और O point find करने के बाद PO को आप produce करेंगे आगे की तरफ और OQ को भी produce करेंगे आगे की तरफ तो आपको S और R points मिल जाएंगे और जब S और R points मिल जाएंगे तो we can join each and every points other points, ओके? तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि PO यदि 3.4 है तो OR OR भी होगा 3.4 ठीक है? और यह जो 4.1 यदि आपका OQ है तो यह आपका OS भी 4.1 होगा 0.1 cm ठीक है? तो चलिए यह one by one इसको हम construct करते हैं, सबसे पहले हम करेंगे PQ को draw करेंगे, ठीक है? 5.2 cm PQ length सबसे पहले करेंगे क्या? आपको यह find करना है PO मतलब कि O point find करना है तो O point find करने के लिए 3. देखे P को center मान करके और 3.4 radius के साथ एक R खीचेंगे उसके बाद एक दूसरा R खीचेंगे Q को center मान करके और radius लेंगे 4.1 आप यह दोरों जो कटेंगे तो यहाँ पर O point पर एक point मिल जाएगा जिसको मतलब हम O यहाँ पर नाम दिये है तो पहले हम O को find करना चाहते हैं ठीक है? तभी हम track कर पाएंगे इसको और कोई तरीका नहीं है इसको find करने का यदि होगा तो आप comment box लिके भी रा सकते हैं मुझे कि यहाँ एक और तरीका है तो बिल्कुल ही इसके लिए मैं आपको outside करूंगा कि आप बताएंगे को यह दूसरा तरीका भी है तो चलिए यहाँ पर हम ले लेते हैं 3.4 cm के radius यहाँ से हम एक आर खीच लेते हैं फिर हम सेंटर मानेंगे q को यहाँ पर लेना है आपको 4.1 देखिए आप पॉइंट हमें जो मिला है यह पॉइंट वो ओ पॉइंट है जो हमने यहाँ पर बताया था आपको यह हो गया ओ पॉइंट इसको जोइन कर देंगे pq sorry p o and q o आपको मिल जाएगा ओके नाउ अब यहाँ पर जो मिल गए आपको p o इसको हम आगे की तरफ produce कर देंगे कितना पॉइंट produce करेंगे आगे की तरफ आपको यह पता है कि p o जो मिला है हमें 3.4 cm लेंध का मिला है आपको ठीक है मतलब कि आप जा ले सकते हैं 3.4 cm और यह उपको मिला है 4.1 cm यदि आप p o को इसी के direction में produce कर दें और कितना produce करें 3.4 cm मोर जब इसके आगे जो है 3.4 cm मोर आप produce कर दें तो आपको एक point मिलेगा और उसको हम देखते हैं कौन सा point मिलता है तो यहाँ पर हम पहले हम यह भी कर सकते हैं कि इस पर हम arc ले सकते हैं ठीक है इस पर हम arc ले लेंगे 3.4 cm का और देख लेते हैं यहाँ पर कितना यह है 3.4 3.4 लेंथ ही यह है तो यहाँ पर इस point पर रख करके हम एक arc खीच लेंगे तो हमने यहाँ पर एक arc खीच लिया अब करना क्या है कि इसको produce करेंगा आगे की तरफ तो यहाँ पर मिलेगा जो point वो 3.4 cm लेंथ का ही होगा क्योंकि हमने जो arc खीचा है वो 3.4 cm लेंथ का ही खीचा है तो इसको हम आगे की तरफ produce करते हैं इसके लिए हमें यूज करना पड़ेगा scale ओके तो हमाई point मिल गया यह point और यह point जो मिला है आपको PO PO को produce करने के बाद देखिए हाँ पर यदि हम PO को produce कर रहें आगे तरफ तो मिलेगा हमें R, R point मिलेगा और यहाँ पर जो cut point मिला है वो एक्चली क्या है R है तो हम यहाँ पर denote कर लेते हैं R R, ओके अब हमें next point find करना है तो हम Q, O, Q को यदि Q और O को produce करेंगे आगी तरफ 4.1 cm length का तो हमें मिलेगा तो यहाँ पर हम radius लेंगे 4.1 cm का 4.1 4.1 cm का radius लेकर के यहाँ से इसको center मान करके हम एक R खेच लेते हैं 4.1 cm का ठीक है अब हमें क्यारना क्या है कि यह जो line है Q, O इसको हमें produce करना है आगी की तरफ और यह जाकर रहें कट करेंगा इस R को कट करेंगा और जहां भी कट करेंगा वो point मिलेगा S ठीक है यहाँ आप आप देख रहे हैं इस तरफ डाग्राम में Q को इस देख रहेंगे तो OS मिलेगा और यह QS आपको मिल जाएगा means S point यहाँ पर मिल जाएगा तो हमने यह ड्रा कर लिया और यहाँ पर आप देख रहे हैं बिल्कुल कि यहाँ पर जो point मिला है वो बिल्कुल आपका S है ठीक है तो यहाँ पर आप S denote कर सकते हैं अब सारे points तो मिली गया है बिल्कुल सबको join कर दीजिए तो आपका यह बन चुका है PQ RS Parallelogram और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल यह Parallelogram जैसा दिख रहा है और यदि आप measure करेंगे तो PQ की जो value है वही आपका SR का होगा कि चानते हैं कि opposite sides of a Parallelogram are equal तो यह भी 5.2 cm का मिलेगा जो कि आप measure कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको measure कर दिखा देता हूँ कि सच में यह है उतना या फिर कुछ अधिक कम है ओकी तो आप देश सकते हैं 5.5 मतलब exactly वो थोड़ा सा मतलब difference हो सकता है लेकिन exact position पर थोड़ा सा है ही विल्कुल यह देख रहे हैं आप यहाँ से देखे आपको मिल रहा है 5.2 cm ठीक है 5.2 cm है आपका 5.2 cm पर यह भी था 5.2 cm पर यह भी है यदि आपको अच्छा लगा यह construction तो like कर देजोगा इस वीडियो को अपने दोस्तों को share करिएगा यदि अपने subscribe अभी तक नहीं किया है तो subscribe कर लिजिएगा thank you so much for watching bye